हाय फ्रेंड्स, मैं अपूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MPSUCCESSORS में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश डेली CURRENT AFFAIRS की सीरीज़ 152 के बारे में। और यहाँ पर आज हम डिस्कस करेंगे 31 DECEMBER 2020 के मध्य प्रदेश CURRENT AFFAIRS के बारे में। आज का हमारा यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश प्रवासी श्रमिक और रोजगार सेतु पोर्टल को महामारी में नवाचार के लिए कौन से अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर होगा, सिल्वर। ठीक है, यहाँ पर अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की तो यहाँ पर इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में है कि मध्य प्रदेश सरकार के श्रम विभाग द्वारा संचालित प्रवासी श्रमिक और रोजगार सेतु पोर्टलों को महामारी में नवाचार श्रेणी में उत्कृष्टता के लिए भारत के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद द्वारा नई दिल्ली में, यहाँ पर अगर हम बात करें तो कब दिया गया है ये, तो 30 दिसंबर। ठीक है, यहाँ पर आप लोग डेट नोट कर लेना, 30 दिसंबर 2020 को नई दिल्ली में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित समारोह डिजिटल इंडिया अवार्ड्स 2020 में सिल्वर अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो ये आपको याद रखना है, ये जो समारोह था, इस समारोह का नाम था डिजिटल इंडिया अवार्ड्स 2020 समारोह। और इसमें मध्य प्रदेश को नवाचार, ठीक है, मध्य प्रदेश को नवाचार, महामारी में नवाचार के लिए कौन सा अवार्ड दिया गया, तो यहाँ पर है कि सिल्वर अवार्ड दिया गया। ठीक है, ये इम्पोर्टेंट है। और यहाँ पर है कि ये पोर्टल कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान प्रवासी और अन्य श्रमिकों की पहचान, पंजीकरण, कौशल और रोजगार की सुविधा प्रदान करने के लिए पुरस्कृत किए गए हैं। ये पोर्टल मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान के दृष्टिकोण की अभिव्यक्ति है और मध्य प्रदेश देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान इस तरह की योजना को लागू किया। तो ये योजना भी आपको याद रखनी है कि किसके क्षेत्र में दिया गया, तो प्रवासी श्रमिकों और रोजगार सेतु पोर्टलों को ये दिया गया उत्कृष्ट कार्यों के लिए। ठीक है, तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। और साथ ही अगर हम यहाँ पर बात करें तो डिजिटल इंडिया अवार्ड की महामारी में नवाचार श्रेणी ऐसी सरकारी संस्था का सम्मान करती है जिसने संचार, स्वास्थ्य, शिक्षा, यात्रा जैसे क्षेत्रों में महामारी के दौरान नागरिकों को विभिन्न गतिविधियों को आसानी से पूरा करने के लिए उत्कृष्ट, अभिनव और डिजिटल समाधान विकसित किया हो अथवा सरकारी सेवाओं की निरंतरता सुनिश्चित की हो। ठीक है, तो ये सारी पॉइंट्स आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट हैं। और अगर आप लोग पर डे की वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो ज्वाइन बटन दिया गया है चैनल पर, तो आप लोग वहां पर जाकर ज्वाइन बटन को ज्वाइन करें और पर डे की पीडीएफ आपको मिल जाएगी with answers and important points with explanation.
नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि आज लास्ट डे है ऑफर का। अगर आप लोग group two sub group four MP police constable वगैरह की तैयारी कर रहे हैं और आप लोग टेस्ट सीरीज़ या वीडियो कोर्सेज के माध्यम से करना चाहते हैं तो परीक्षा ऐप पर अवेलेबल है। परीक्षा ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको 50% का फ्लैट डिस्काउंट अभी चल रहा है अगर आप लोग कूपन कोड यूज़ करते हैं एम सक्सेस फिफ्टी। और ये ऑफर आज आपका लास्ट डेट है, यानी आज तक वैलिड है 31 दिसंबर 2020 तक। तो जल्दी से जाकर ऑफर का लाभ उठाएं और टेस्ट सीरीज़ और वीडियो कोर्सेज के माध्यम से अपनी तैयारी को सर्वश्रेष्ठ बनाएं। टेस्ट सीरीज़ वगैरह जो अवेलेबल है वो आपको हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल है। फुल लेंथ टेस्ट सीरीज़ है और बहुत ही मतलब रीजनेबल प्राइस है, आप लोग अफोर्ड कर सकते हैं। तो जल्दी से जाकर ऑफर का लाभ उठाएं। यहाँ पर हम बात करेंगे सेकंड नंबर क्वेश्चन की। आज का हमारा सेकंड नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में प्रदेश के किस जिले को डिजिटल गवर्नेंस में उत्कृष्टता जिला के लिए प्लेटिनम पुरस्कार दिया गया है या प्रदान किया गया है? तो ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा, खरगोन। अगर हम डिटेल में बात करें क्वेश्चन की तो यहाँ पर है कि जिला खरगोन को जिले की वेबसाइट के लिए, ये भी आपको याद रखना है, तो किस लिए दिया गया है? तो जिले की वेबसाइट के लिए डिजिटल गवर्नेंस में उत्कृष्टता जिला श्रेणी के लिए प्लेटिनम पुरस्कार से नवाजा गया। और पुरस्कार श्रेणी डिजिटल गवर्नेंस में उत्कृष्टता जिला में जिला प्रशासन की उन उपलब्धियों को पुरस्कृत किया जाता है जिससे नागरिकों को क्षेत्रीय भाषा में व्यापक जानकारी प्रदान करने पर अनुकरणीय ध्यान केंद्रित किया हो। नेक्स्ट यहाँ पर है इम्पोर्टेंट पॉइंट्स में कि खरगोन की जिला वेबसाइट को नागरिक केंद्रित आकांक्षाओं को पूरा करने में प्रमाणिक और विश्वसनीय एकल खिड़की सूचना प्रसार प्रणाली होने के लिए प्लेटिनम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आगे यहाँ पर बात करें तो यह वेबसाइट दिव्यांग अनुकूल होने के साथ साथ जिले के महत्वपूर्ण पहलुओं जैसे पर्यटन, कला, संस्कृति, हस्तशिल्प और उपयोगिताओं का पहुंच को प्रदर्शित कराती है और इस वेबसाइट पर सूचना अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध है। तो ये अवार्ड भी आपको याद रखना है, दूसरे दोनों अवार्ड आपको याद रखने बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ पर अगर बात करें तो छह श्रेणियों में से दो मध्य प्रदेश के खाते में जो डिजिटल इंडिया अवार्ड 2020 दिए गए हैं, ये छह श्रेणियों में दिए गए हैं। इनमें से दो मध्य प्रदेश को दो अवार्ड दिए गए हैं, बाकी चार अवार्ड अन्य राज्यों के स्टेट मतलब अन्य स्टेट के जो ज़िले वगैरह हैं उनको दिए गए हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें तो digital India award digital governance में अनुकरणीय पहलुओं और प्रथाओं को सम्मानित करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय की एक पहल है। तो ये भी आप याद रख सकते हैं कि डिजिटल इंडिया अवार्ड क्या है। आगे यहाँ पर अगर हम बात करें तो छठवें डिजिटल इंडिया अवार्ड 2020 जो है, ये छठवां डिजिटल इंडिया अवार्ड है और 2020 में ये मनाया गया है। तो की घोषणा छह श्रेणियों में की गई है, जैसे महामारी में नवाचार, डिजिटल गवर्नेंस में उत्कृष्टता, केंद्रीय मंत्रालय विभाग, डिजिटल गवर्नेंस में उत्कृष्टता, राज्य केंद्र शासित प्रदेश, डिजिटल गवर्नेंस में उत्कृष्टता जिला, ओपन डेटा चैंपियन और अनुकरणीय उत्पाद, ये छह सेक्टर में ये अवार्ड दिए जाते हैं। और नामांकन की शॉर्ट लिस्टिंग और रैंकिंग भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी दिल्ली द्वारा की गई। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर हम बात करेंगे थर्ड नंबर क्वेश्चन की। हमारा थर्ड नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय गोकुल मिशन प्रारंभ किए गए, इसमें प्रदेश के किस जिले का चयन किया गया है? तो ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है। अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा, सागर। यहाँ पर हम बात करें डिटेल में क्वेश्चन की, तो यहाँ पर है कि पशुपालन मंत्री मध्य प्रदेश श्री पटेल ने कहा है कि देशी नस्ल की गायों के संरक्षण, संवर्धन और उन्नयन के उद्देश्य से भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय गोकुल मिशन प्रारंभ किया गया है और पूरे देश में केवल तेरह राज्यों के बीस संस्थानों पर गोकुल मिशन शुरू किया गया है, जिसमें मध्य प्रदेश में बुंदेलखंड के सागर जिले के रतौना का चयन किया गया है। तो ये आपको याद रखना है कि सागर जिले के रतौना का चयन इसमें किया गया है, ठीक है। और उन्होंने कहा है कि हमारे कृषि प्रधान देश में गौ माता का स्थान महत्वपूर्ण है और देसी गायों की नस्ल सुधार, दुग्ध उत्पादन में वृद्धि आदि के लिए कार्य किए जाएंगे। यहाँ पर और आगे अगर हम देखें तो यहाँ पर है कि कृषकों को कृषकों को आधुनिक तरीके से पशुपालन का प्रशिक्षण दिया जाए। कृत्रिम गर्भाधान के लिए दसवीं पास युवाओं को प्रशिक्षण दिया जाएगा और इससे उन्हें रोजगार के अवसर मिलेंगे। पशुपालन, सामाजिक न्याय एवं निःशक्तजन कल्याण मंत्री मध्य प्रदेश हैं श्री प्रेम सिंह पटेल, इनका नाम आपको याद रखना है। और इन्होंने 30 दिसंबर को सागर जिले के ग्राम रतौना में राष्ट्रीय गोकुल मिशन के अंतर्गत 9 करोड़ 70 लाख की लागत के पशु प्रजनन प्रक्षेत्र और 5 करोड़ की लागत के कृषक एवं कृत्रिम गर्भाधान प्रशिक्षण संस्थान व छात्रावास भवन, प्रशासनिक भवन और पशु शेड का लोकार्पण किया।
आगे अगर हम यहाँ पर बात करें तो सागर जिले के ग्राम रतौना में आचार्य विद्यासागर गौ संवर्धन केंद्र स्थित है। ये जो अभी लोकार्पण हुआ है ये किसमें हुआ है? तो रतौना के आचार्य विद्यासागर गौ संवर्धन केंद्र में। तो इसका नाम आपको याद रखना है कि मध्य प्रदेश के सागर जिले में कौन सा गौ संवर्धन केंद्र है, तो ये है आचार्य विद्यासागर के नाम से। जैसे MP static Gk के आपके क्वेश्चन आते हैं वो इसी टाइप से क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। तो ये और कहाँ पर है ये? तो ग्राम रतौना में, सागर जिले के। और वर्तमान में इस गौशाला में 1800 से अधिक गायों की देखरेख की जा रही है। ठीक है, नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे फोर्थ नंबर क्वेश्चन की। हाल ही में मध्य प्रदेश ऊर्जा मंत्री ने वित्तीय वर्ष 2020 सॉरी 2021-22 में विद्युत उपलब्ध क्षमता में कितने मेगावाट वृद्धि की योजना तैयार की है? यहाँ पर अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर होगा, 1426 मेगावाट। डिटेल में अगर हम बात करें तो ऊर्जा मंत्री मध्य प्रदेश श्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने कहा है कि प्रदेश में विद्युत क्षेत्र के विकास और विस्तार के लिए सरकार प्रतिबद्ध है और प्रदेशवासियों को भरपूर एवं निर्बाध बिजली की आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें तो प्रदेश में विद्युत उपलब्ध क्षमता 30 नवंबर 2020 की स्थिति में 21,220 मेगावाट हो गई है और विगत 22 दिसंबर को इतिहास में सर्वाधिक 15,021 मेगावाट मांग की आपूर्ति सुनिश्चित की गई है। तो ये आपको याद रखना है कि सबसे ज़्यादा मेगावाट मांग की आपूर्ति कब की गई है, तो 22 दिसंबर 2020 को, और ये इतिहास में फर्स्ट टाइम था ये। ठीक है, तो 15,021 मेगावाट। नेक्स्ट यहाँ पर है पॉइंट कि वित्तीय वर्ष 2021-22 में विद्युत उपलब्ध क्षमता में 1426 मेगावाट वृद्धि की योजना है और शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्रों में बिजली संबंधित शिकायतों के त्वरित निराकरण के लिए केंद्रीयकृत कॉल सेंटरों को सुदृढ़ किया गया है और माह अप्रैल 2020 से नवंबर 2020 तक की अवधि में प्राप्त सभी उन्नीस लाख सतहत्तर हजार दो सौ चौदह शिकायतों का निराकरण यहाँ पर किया गया। यहाँ पर अब हम बात करेंगे फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की। यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारा आज का फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में दैनिक भास्कर के एनिमेशन अवार्ड कार्यक्रम में प्रदेश के किस जिले के विभिन्न क्षेत्रों की सैंतीस हस्तियां सम्मानित की गई? अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा, ग्वालियर एंड उज्जैन, उपयुक्त दोनों।
यहाँ पर अगर हम डिटेल में बात करें तो राज्यपाल श्रीमती पटेल, यानी कि मध्य प्रदेश की राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल ने 30 दिसंबर को राजभवन भोपाल के संदीपनी सभागार में दैनिक भास्कर द्वारा आयोजित एनी सॉरी एमिनेंस अवार्ड कार्यक्रम को संबोधित किया और उन्होंने कहा कि कोविड 19 के कठिन दौर में समाज सेवा करने वालों को सम्मानित करना सराहनीय है। और कार्यक्रम में उज्जैन और ग्वालियर क्षेत्र के शिक्षा, व्यवसाय, सामाजिक कार्यकर्ता, रियल एस्टेट और स्वास्थ्य के क्षेत्र में काम करने वाले लगभग सैंतीस हस्तियों को राज्यपाल ने ट्रॉफी और प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया। तो ये भी आपको याद रखना है कि ये जो समारोह है कब आयोजित किया गया और इस अवार्ड ये मतलब प्रदेश की किस ज़िले की हस्तियों को सम्मानित किया गया, तो ग्वालियर और उज्जैन। ठीक है, आज की हमारी जो सीरीज़ है यहीं कंप्लीट होती है। और अगर आप लोग ई बुक्स के माध्यम से तैयारी करना चाहते हैं तो सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। आपको यहाँ पर जनरल कंप्यूटर के 1000 प्लस MCQ मिल जाएंगे। हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में है, बहुत हेल्पफुल है आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए अगर आपका कंप्यूटर एक सब्जेक्ट है। General Science के भी आपको 1100 प्लस MCQ मिल जाएंगे। ये सभी प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर के कलेक्शन है, हिंदी इंग्लिश में अवेलेबल हैं। आपको MP GK वगैरह मिल जाएगा जनवरी से अगस्त 2020 तक का हिंदी में, और इंग्लिश में सितंबर 2020 तक का मिल जाएगा। और सामान्य जीके MP GK के 1000 प्लस MCQ हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल हैं। और भी अन्य E-BOOK है जैसे general Hindi, general English, general math, general science, general reasoning वगैरह। ठीक है, सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। और कोई भी क्वेरी अगर आपको है तो आप व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। Thanks for watching my videos. Please video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और मैं आप लोगों के लिए इस टाइप से ये वीडियोस कंटिन्यू करती रहूँ। Thank you.